इस किशोरी को जिससे आप यहां देख रही हैं, यहां मलपुर्रा में सुबुल सुलाम उच्छतर माधमिक विद्याले में ग्यारवी कक्षा में पढ़ती है। यहां सब तब शुरू हुआ जब रेजबिन ने अपने पेपर क्राफ्ट वर्क और अपनी कुछ कलाक्रीतियों की तस्वीरे इंस्टरग्राम पर साचा की। आज के डिजिटल युग में इमेल, मैसेजिंग और फोन कॉल जैसी कई सुविधाओं के बावजूद हस्तलिखित पत्रों का इंतजार और उनको पढ़ना एक अलगी प्रकार का रुमान्चक अनुभव है। अधे इंस्टरग्राम वळी नालपथिमून राज़िंगली नालपथिमून गूटार अधी तुरे रंड़ दुवसम् चाटिंगलूड पडिजिये पिड़ूं भायवड़ात्र कई मारूं। ऐसे समय में जब डाक वाली बकसे को लगभग लोग भूल गए हैं एक ऐसी पीड़ी जिसने हाथ से लिखे पत्रों के माध्यम से प्यार, खुशी और दुख की भावनाओं को साजा किया है वहाँ अब देजिटल माध्यमों पर चली गई है। अवहाँ हाँ से रिखे अंतर देशे पत्रों की बजाए इमोटी कौन्स का सहरा लेती है। रिजबिन को हाँ से रिखे के पत्रों का अधान प्रदान करना और उनकी माध्यम से दुनिया भर में दोस्ती करना बहुत रोमान्चक लगता है। वहाँ अपनी दोस्तों को पत्र लिखती है और दुनिया के विबिन हिस्सों के 43 देशों के 15 से 24 साल के अमरे के लोगों से पत्र और छोटे उपहार पाती है। क्या यहाँ दुनिया भर में दोस्त बनाने का एक शांदार तरीका नहीं है। ब्योरे रिपोर्ट एटीवी भारत 24 सो घंटे लगातार खबरे देखने के लिए डाउनलोड करें एटीवी भारत है। करती है।